हेलो विल्कम बेक तो मैं आपका दोस्त आपका भाई रभी दोस्तों आज के व्लोग में दोस्तों मैं आपको बताने वाला जो कुएट में होटेल होते हैं उनको खाना कैसा मिलता है और उनके खाने में क्या-क्या रहता है इस्टा मिल तो इस बारे में दोस्तों आज पूरी वीडियो बनाएंगे तो दोस्तों आप सबसे मेरी एक छोटी से रिक्वेस्ट अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब साथ बेल आइकन दबाके और का बटन जरूर दबा दें उससे मेरी जो भी नेस्ट वीडियो होगी कोई से वह आ यहां ठंडा गरम पानी है के लिए रखा है यह दोस्तों यह पर आप देख सकते हैं यह अगर आप तुरिकिस कोफی बनाना चाहते हैं तो तुर्किस कोफी हो रेका है पर एलक्रिक चूला रखा है अश्टोप उससे आप बना सकते हैं और साती में यह मैक्रोबेब अगर आप घर से खाना लाते तो यहां गरम करके खा सकते हैं तो दोस्तों जो आज कल लंच है इनका यह अभी मैं थोड़ा लेट गया हूं तो अब यह रिफिल होगा दुबारा आप देख सकते हैं सारे यह मटन है यह क्वेटी स्टाल में खाना करना के अरभी स्टाल का खाना आज यह देख सकते हैं तो ठीक है यह लगबल यह दो टीस मटन की एक चिकन है और दालेक राइस है और एक बिर्यानी था उदर वह फिनिस हो रहा भी लेग आएंगे और यह सालाद है यह अब्री डेस सालाद रहता है से मैंसे दिखा यह यह क आपको गर्म खाना मिलेगा कि यह दोस्तों और साथ में रहा है दोस्तों यह मैं तो यह वहाँ पर में वीडियो वाइस रिकोड़नी कर पाए वहां लोग थे तो इसलिए मैं भी आपको यह मैं ठीक है और इस से एक दिन पहले का खाना है यहां पर यह स्पैगती है स्पानी स्पैगती और इधर यह मटन लगा हुआ है बोईल एग लगे हैं चिकन यह थोड़ा चिली स्टैल में था और डाल और राइस यह जैसे आज है वैसे कल भी था और यह प्लेटे और साथ में रोगाउस सालाद आप यह देख सकते हैं ठीक है दोस्तों यह खाना है दोस्तों क किसमत-वालों मिलते हैं जहां इतना अच्छा खाना मिलता तोस्तों यह थी आज की वीडियो कैसे लगी मेरे क laundry और अपने दोस्तों क्या सास्क्राइब लाइक जरू करने मिस्ते हैं वीडियो में requires